कांग्रेस सांसद नासिर हुसैन जी इस वक्त मौजूद हैं। नासिर जी, आप जिस तरह से लगातार सदन के बाहर थे और लगातार कह रहे थे कि भाई निलंबन वापस हो, पर सत्र ही समाप्त हो गया।
देखिए, इनकी मंशा ही यही थी कि बारह सांसदों को बाहर रखो, अपोजिशन का नंबर कम करो और 10, 12, 15 मिनट में एक एक बिल पास करो। ये किसी भी तरह की बहस, किसी भी तरह की चर्चा ये नहीं चाहते। ये दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू सुनना ही नहीं चाहते। ये लोगों के मुद्दे जो अपोजिशन द्वारा जो उठाए गए थे उसको अकोमोडेट करना ही नहीं चाहते। ये चाहते हैं कि सिर्फ ये जो सोचें, इनके बाबू लोग जो बिल्स रेडी करते हैं वो लेके आके बिना कोई चर्चा पे पास कर दें। हम तो यही कह रहे हैं कि फिर संसद का सेशन क्यों बुलाते हैं, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग भी बुलाइए, हाँ या ना हो जाएगा, फिर आपकी बिल पास हो जाएगी, लोगों के पैसे भी बच जाएंगे।
नासिर जी, आप मानते हैं सदन नहीं चल पाया, आप लोग तो हालांकि निलंबित थे ही, बाहर थे, जनता का नुकसान होता है, पैसा काफ़ी खर्च होता है।
बिल्कुल जनता का नुकसान होता है, पैसा खर्च होता है, इसीलिए हम कह रहे हैं ना, संसद के अंदर सरकार जो मुद्दे लाती है और अपोजिशन जो मुद्दे उठाती है, ये दोनों को अकोमोडेट करना चाहिए। संसद अपने पार्टी के हिसाब से, गवर्नमेंट के हिसाब से मुद्दे लाती है, अपोजिशन जो लोगों के मुद्दे हैं, जो लोगों से जुड़े हुए मुद्दे हैं, वो उठाने की कोशिश करती है, उसका भी अकोमोडेशन होना चाहिए। अब बिना उसका अकोमोडेशन हुए, बिना बहस करे, चर्चा करे, ये जो बिल पास करवाने की कोशिश कर रहे हैं, ये सत्तर पचहत्तर साल में ऐसा कभी नहीं हुआ। यही अपनी शक्ति दिखा रही है, अपनी मंशा भी दिखा रही है, क्योंकि यही चीज़ इन लोगों ने किया था गुजरात में पिछले पंद्रह बीस साल से।
सरकार अपना शक्ति दिखा रही है।
अभी जो नरेंद्र मोदी जी यहाँ पे पार्लियामेंट पहले दिन आए और आखिरी दिन आए, अटेंड ही नहीं करते थे। सेम चीज़ वहीं पे भी करते थे। यहाँ पे जो अपोजिशन को बोलना नहीं दिया जा रहा, ये वहाँ पर भी होता था। तो उसी तरह इस इन्होंने हिंदुस्तान की पार्लियामेंट को गुजरात की असेंबली में कन्वर्ट कर दिया।
नासिर जी, एक आखिरी सवाल है, आप लोग अब अयोध्या का मसला उठा रहे हैं, ट्रस्ट का मामला उठा रहे हैं, चंदा चोरी का मामला उठा रहे हैं, और आज भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कांग्रेस पार्टी की तरफ से कहा गया कि अयोध्या के इर्द गिर्द जो ज़मीनें हों, भाजपा के सांसद हो, विधायक हों या अधिकारी हों, वो कब्जा रहे हैं।
देखिए, अब भगवान राम के नाम पे भी चंदा उठा के उसमें भी चोरी चकारी करेंगे, ज़मीन घोटाला करके उसमें भी पैसे कमाने का काम करेंगे, जो दलित लोगों को दी गई ज़मीन ये हड़प लेंगे। सिर्फ UTTAR PRADEsh में नहीं, हिंदुस्तान में कहीं पे भी किसी भी स्टेट में जो शेड्यूल कास्ट लोगों को जो ज़मीन दी जाती है या उनकी ज़मीन होती है, उसको कोई और उसको ख़रीद नहीं सकता है। उसमें बहुत सारे राइडर्स हैं। तो ये यहाँ पे जो देखा गया कि दलित लोगों की ज़मीन भी हथिया लें, तो ये एकदम राम के नाम पे धंधा करना चाह रहे हैं, राम के नाम पे जो है जमाखोरी और लूटखोरी करना चाह रहे हैं। और इससे जो है हम पूरे देश की जनता को अवगत करना चाहते हैं कि अयोध्या में एक्चुअली हो क्या रहा है।
चलिए, बहुत शुक्रिया नासिर जी भारत में ज़रूर समय देने के लिए। तो ये नासिर हुसैन थे जो कह रहे हैं कि अयोध्या में तो गड़बड़ी हुई है और सदन भी सरकार ने नहीं चलने दिया, जिससे जनता का नुकसान हुआ है। कैमरामैन रोहित के साथ रवि सर्राफ, Bharat Samachar, दिल्ली।